नमस्कार मित्रों, एक बार पुनः आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। आज का प्लान 36 बाई 36 फीट के घर के लिए रेडी किया गया है। कैसे पूरा प्लान रेडी किया गया है, वास्तु का क्या क्या ध्यान रखा गया है। जैसा कि आप सभी को विदित है कि यूट्यूब पर वास्तु के अकॉर्डिंग बात सब करते हैं, मगर हमारे प्लान पूर्ण रूप से वास्तु के अकॉर्डिंग होते हैं, क्योंकि मैं वास्तुशास्त्री आनंद शर्मा आपकी सारी आवश्यकताओं को ध्यान में रखकर प्लान रेडी करता हूं। आगे से आप देखिए रोड जा रही है आगे की तरफ, ठीक है। आगे जो रोड जा रही है वो दिशा है आपकी पश्चिम, इसलिए अपना जो घर रहेगा वो रहेगा पश्चिम मुखी। कौन सा घर रहेगा? पश्चिम मुखी। पश्चिम मुखी को इंग्लिश में वेस्ट फेसिंग होम भी कहा जाता है, ठीक है। अगर आप पश्चिम मुखी घर बनाने जा रहे हैं तो आपको बहुत सारी चीजें इसमें सीखने को मिलेगी। प्लाट बड़ा होने के कारण वेंटिलेशन की कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। घर हमारा जो बनेगा वो आगे से हमने 36 यानी 36 फीट कवर किया है, पीछे से भी 36 36 फीट कवर किया गया है। लंबाई की बात करें तो 36 फीट है और इधर भी 36 फीट है, यानी कि प्लाट में किसी भी तरह का वास्तु दोष नहीं रखा गया है। जब भी आप घर का निर्माण करें, एक चीज एकदम अच्छे से देख लें कि प्लाट का जो लंबाई चौड़ाई है वो एकदम सही है ना, वास्तु दोष तो नहीं है ना, कोई प्लाट में कॉर्नर बड़ा वगैरह बढ़े हुए तो नहीं है ना। अगर ऐसा प्लाट होता है तो वो अशुभ माना जाता है। सबसे पहले देखिए घर के अंदर एंटर करने के लिए ग्राउंड फ्लोर है। जैसे अंदर एंटर करते हैं तो यहाँ पर हमने दो पिलर दे दिए हैं। दो पिलर देखिए आगे तक आपकी छत से छज्जा आ जाएगा, एक अच्छी सुंदर सी डिजाइन भी बन जाएगी और नीचे का जो पोर्शन रहेगा उसको पोर्च एरिया के रूप में या बरामदे के रूप में आप यूज कर सकते हैं। इसकी जो लंबाई चौड़ाई है 12 फीट 7 इंच चौड़ाई है, 8 फीट 10 इंच लंबाई है। यहाँ तक क्लियर है। उसके बाद में देखिए घर का जो अंदर का मुख्य द्वार है वो आपका यहाँ पर सेट हो जाएगा, ठीक है। दो सीढ़ी लगकर यहाँ पर मुख्य द्वार सेट हो गया। जैसे आप अंदर प्रवेश करेंगे इस तरफ ये कौन सा कॉर्नर है, हर चीज को ध्यान से समझिएगा। अगर आपको रियल में घर बनाना है, क्योंकि घर बनाने में जीवन भर के पैसे लगते हैं, तो हर एक चीज ध्यान से समझिए। ये जो कॉर्नर है ये आपका नैऋत्य कॉर्नर है, क्योंकि पश्चिम दिशा आगे है, इधर आपके दक्षिण दिशा, दक्षिण और पश्चिम जहां मिलती है वो नैऋत्य कॉर्नर का निर्माण करता है। नैऋत्य कॉर्नर का वास्तु क्या कहता है? नैऋत्य कॉर्नर का वास्तु कहता है कि इस जगह किसी भी तरह का गड्ढा नहीं होना चाहिए, ना यहाँ पर सेफ्टी टैंक होना चाहिए, ना बोरवेल होना चाहिए, ना किसी भी तरह का घर के अंदर किसी भी हिसाब से ये नीचा नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर हमने इसको भारी और ऊंचा रखने के लिए इसको सीढ़ी दे दी है। सबसे बेस्ट लोकेशन होती है सीढ़ी बनाने की पश्चिममुखी घर में भी।
तो यहाँ पर क्लॉकवाइज सीढ़ी दी गई है, ठीक है। जो ये आगे जो स्पेस बच रहा है सीढ़ी के और इस दीवार के आगे, ये आपका 10 फीट 11 इंच और 7 फीट ऐसे बच रहा है, क्योंकि हमारी सीढ़ी 7 फीट में बनी है, साढ़े तीन तीन फीट का अप और डाउन रहेगा। यहाँ तक आप क्लियर हैं। उसके बाद में एक दरवाजा आप यहाँ पर दे सकते हैं। अगर आप दरवाजा नहीं देना चाहते तो यहाँ पर आप एक बड़ा आर्च भी बना सकते हैं, सुंदर सी डिजाइन बना सकते हैं, अच्छा लगेगा घर। अब देखिए एक डोर यहाँ पर लगेगा, अंदर एंटर करते हैं। अंदर एंटर करते हैं तो आप क्या देख रहे हैं, ये बेडरूम है। बेडरूम कौन से कॉर्नर में है? वायव्य कॉर्नर में है। कभी भी अपने घर के वायव्य और अग्नि कॉर्नर में दोष ना रखें। घर की महिलाओं के स्वास्थ्य में गड़बड़ होती है और उनके जीवन में काफी उतार चढ़ाव देखने को मिलते हैं। वायव्य कॉर्नर का बेडरूम क्या कहता है कि आपके गेस्ट को आप यहाँ पर स्टे करवा सकते हैं, सबसे उत्तम जगह होती है। अगर आप वायव्य कॉर्नर के रूम में गेस्ट को स्टे करवाते हैं तो गेस्ट स्थायी रूप से आपके घर में नहीं रहता है, वो गेस्ट की तरह ही आता है और गेस्ट की तरह ही प्रसन्नतापूर्वक चला जाता है। 11 फीट 3 इंच बाई 14 फीट का बड़ा सारा रूम है। एक विंडो आपकी इस तरफ होगी, एक तरफ एक विंडो आपकी उत्तर की तरफ, दो विंडो होगी। आराम से शानदार वेंटिलेशन रहेगा दोनों खिड़कियों से। एक दरवाजा देखिए डायरेक्ट हमने हॉल की तरफ खोल दिया, घर के अंदर की तरफ। यहाँ तक आप क्लियर हैं। अब इस दरवाजे से आप अंदर गए और एक दरवाजा ये है, यहाँ से आप जैसे अंदर जाते हैं तो ये पूरा स्थान क्या आ गया, ये हो गया मित्रों ब्रह्म स्थान। आपकी भाषा में आप इसको लिविंग एरिया कह सकते हैं, ड्राइंग एरिया कह सकते हैं, डाइनिंग एरिया कह सकते हैं, ठीक है। दोनों का हमने मार्क किया ताकि आप पढ़े लिखे भी सब समझ सकें। ये आपका ड्राइंग एरिया हो गया, कितना 10 फीट 11 इंच बाई 13 फीट का यहाँ तक है। सोफे आपके यहाँ पर एल शेप में यहाँ लगा सकते हैं, ऐसे लगा सकते हैं, जैसे मर्जी वैसे लगा सकते हैं, ठीक है, जैसा आपको सुचारू रूप से सेट बैठे। उसके बाद में डाइनिंग एरिया आ गया। डाइनिंग एरिया आपका 10 फीट 11 इंच बाई 8 फीट 6 इंच का है, तो आराम से आपकी खाने की टेबल यहाँ पर सेट हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद में क्या करना है, एक हमने हॉल से एक दरवाजा दिया इधर आने के लिए। ये दरवाजा आपके उत्तर की जो खाली जमीन रहेगी उसमें खुल जाएगा। उत्तर में रोड है तो आप वैसे भी खोल सकते हैं। सबसे उत्तम स्थान है वास्तु के अनुरूप दरवाजे हैं। देखिए खिड़की दरवाजे सब वास्तु के अनुरूप ही रखने चाहिए, तभी घर के अंदर सकारात्मक ऊर्जा प्रवेश करती है। काफी जगह देखने को मिलता है कि जीवन भर लोग संघर्ष में गुजर जाता है, एक बार घर बन जाता है मगर उसका कर्जा पूर्ति नहीं हो पाता है, या अगर घर बनाने की कोशिश करते हैं तो वो घर बन नहीं पाता है। तो उसका क्या दोष होता है? उसका कारण होता है वास्तु दोष। आपके घर के अंदर अगर वास्तु दोष होता है तो जितनी उन्नति आपकी होनी होती है, आपके बच्चों की होनी होती है, वो हो नहीं पाती है। तो इस चीज का भी विशेष आपको ध्यान रखना है। जब भी घर का निर्माण करें, कोई भी अपने आसपास अच्छे वास्तुशास्त्री है उनसे आप राय लेके अच्छा नक्शा बनवा के फिर ही घर का निर्माण करें। हर किसी से नक्शा बनवा के घर मत बनवाइए। मैं आपको हर वीडियो में ये बात बताता हूँ। तो ये उत्तर की तरफ आपका दरवाजा हो गया, एक, एक आपका हो गया पश्चिम की तरफ दरवाजा। बहुत शुभ आपका घर रहेगा।
अब देखिए जो पश्चिम दिशा होती है वो शनिदेव की दिशा होती है, ठीक है। उत्तर दिशा होती है वो कुबेर देव की, यानी धन के भंडार भरे रहते हैं। तो इस हिसाब से आपको ध्यान रखना है। अब आपका ये ब्रह्मस्थान हॉल हो गया, उसके बाद में आप इधर प्रवेश करेंगे, ये कौन सा कॉर्नर है? ये मित्रों ईशान कॉर्नर है। बेडरूम बनेगा ग्यारह फीट तीन इंच बाई साढ़े तेरह फीट का बड़ा बेडरूम बनेगा। एक विंडो उत्तर की तरफ, एक विंडो आपकी पूरब की तरफ। शानदार बेडरूम है, बच्चों के पढ़ाई करने के लिए सबसे उत्तम स्थान है। कुशाग्र बुद्धि आपके बच्चे होते हैं। तो ये एक बेडरूम हो गया, तो फर्स्ट सेकंड दो बेडरूम। तो फिर हम आगे चलते हैं, तो यहाँ पर हमने दिया है पूजा घर। पूजा घर का मेजरमेंट क्या है? छह फीट चौड़ाई है, चार फीट सात इंच लंबाई है। पूजा घर में हमने दरवाजा नहीं रखा है, पूजा घर के अंदर डायरेक्ट आर्च बनाया गया है, जिसके अंदर आपका डिजाइनिंग आजकल पर्दे लगते हैं वो लगेंगे तो अच्छा लगेगा। आप चाहें तो आप अपने हिसाब से डोर भी लगा सकते हैं। एक वेंटिलेशन विंडो हमने पीछे दे दी है, यहाँ तक क्लियर है। अब देखिए हॉल से आप इधर आते हैं तो ये कॉर्नर कौन सा है? ये कॉर्नर है मित्रों आपका अग्नि कॉर्नर। अग्नि कॉर्नर क्या कहता है कि इसमें अग्नि से संबंधित ही चीजें रखें। यथास्थान आपको किचन का निर्माण करना है तो यहाँ पर 11 फीट 4 इंच बाई 8 फीट है। एक आपकी विंडो फ्रंट में लग जाएगी, शानदार आपका किचन बनेगा। किचन से यहाँ पर हमने वास के लिए स्पेस रखा है चार फीट छह इंच बाई चार फीट सात इंच, इसकी भी वेंटिलेशन विंडो इधर दे दी गई है। यहाँ तक आप क्लियर हैं। अब देखिए कॉमन लेटरिन घर की बात करते हैं तो यहाँ से हम जैसे इधर एंटर करते हैं, सामने हमने कॉमन लेटरिन घर दिया, कितना है? साढ़े सात बाई पांच फीट का। बहुत बड़ा कॉमन लेटरिन घर होता है, साढ़े सात बाई पांच फीट, काफी अच्छी जगह होती है। पीछे की तरफ वेंटिलेशन विंडो और फैन लग जाएगा, शानदार वेंटिलेशन रहेगा। अब क्या करना है, अब आप इधर प्रवेश करेंगे, यहाँ एक डोर लगेगा। डोर से प्रवेश करेंगे तो ये क्या आ गया, इस दीवार से लेकर यहाँ तक ये तेरह फीट एक इंच की लंबाई है और ग्यारह फीट चार इंच चौड़ाई है, जिसके अंदर हमने यहाँ पर एक चार फीट बाई साढ़े सात फीट का लेटरिन घर इसके रूम के अंदर अटैच रख दिया है। तो आपका तेरह फीट एक इंच की लंबाई है, हमने चार फीट का आपका लेटरिन घर की रख दिया है, तो नौ फीट के लगभग यानी ग्यारह फीट चार इंच बाई नौ फीट का आपका एक अच्छा रूम यहाँ पर रह जाएगा। लेटरिन घर की भी वेंटिलेशन विंडो पीछे की तरफ ओपन हो जाएगी, रूम की विंडो इधर हो जाएगी। एक डोर हमने इधर भी रखा है, अगर आप चाहते हैं तो इस डोर का उपयोग कर सकते हैं, वरना यहाँ पर डायरेक्ट आप दीवार यहाँ तक लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। एक डोर हमने यहाँ पर दिया, इसको आपको रखना ही है। तो यहाँ तक आपको बात समझ में आ गई। तो ये मित्रों था ग्राउंड फ्लोर का प्लान। बहुत ही अच्छे से वास्तु समझाते हुए हमने कोशिश की आपको सुचारू रूप से पूरा प्लान समझाने की। आशा करता हूं ये प्लान आपके लिए काफी मददगार होगा और आपके इन फ्यूचर जब भी आप घर बनाएंगे इससे आप एक अच्छा आइडिया ले पाएंगे। तो आज के लिए इतना ही। अगर आप वास्तु के अनुरूप जब भी घर का नक्शा बनवाना चाहते हैं तो हमारे व्हाट्सएप पर आप संपर्क कर सकते हैं, paid service रहती है, या आप अपने आसपास के भी किसी अच्छे वास्तुशास्त्री से संपर्क करके उनसे भी बनवा सकते हैं। जय श्री कृष्णा, जय हिंद।